16वीं राजस्थान विधानसभा के दूसरे सत्र के दौरान शिव विधायक रविंद्र सिंह भाटी ने भी अपनी बात सदन में रखी। इस दौरान उन्होंने छात्र संघ चुनाव कराने की मांग की तो वहीं उन्होंने सभी विश्वविद्यालयों में टीचिंग और नॉन टीचिंग के खाली पड़े पदों को भरने की मांग की। इस दौरान उन्होंने कहा कि खेलों के मामले में भी हम पिछड़ रहे हैं। बाबा गरीबनाथ की नगरी शिव में खेलों को लेकर सरकार ध्यान दे। वहीं शिव विधायक भाटी ने कहा कि बालिका शिक्षा को मुफ्त किया जाए, जिससे प्रदेश की बालिकाएँ शिक्षा के क्षेत्र में प्रदेश का नाम रोशन कर सके। वहीं आठ करोड़ जनता का प्रतिनिधित्व करने वाले सदन के सदस्यों को भी उन्होंने क्या कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद अध्यक्ष महोदय, सभापति महोदय।
माननीय सदस्य पाँच मिनट में अपनी बात समाप्त करेंगे आप।
मैं आपको निवेदन करना चाहूँगा कि उच्च शिक्षा की बात चल रही है। आज के समय में पूरे प्रदेश के युवा बड़ी उम्मीद के साथ में इस तरफ देख रहे हैं। मैं खुद छात्र संघ चुनाव के माध्यम से, छात्र राजनीति के माध्यम से उस विश्वविद्यालय से यहाँ तक पहुँचा हूँ। उस विश्वविद्यालय की बात मैं करने आया हूँ। मान्य मैं निवेदन करना चाहूँगा कि समस्त जितने भी विश्वविद्यालय हैं उसमें स्टाफ की बहुत ज्यादा कमी है, टीचिंग स्टाफ की, नॉन टीचिंग की, क्लासेज प्रॉपर कहीं पे ही नहीं लग रही। छात्र राजनीति से कई सारे भाई आ रहे हैं, तो मेरा निवेदन कि ये जो सीटें खाली है जल्दी से जल्दी भरी जाए। साथ ही साथ जोधपुर यूनिवर्सिटी की मैं बात करूँगा। एमपीईटी एक एग्जाम हुआ था पीएचडी का, उसमें भारी अनियमितताएँ हुई थी, उसकी भी एक बार सही तरीके से जाँच करवाई जाए। साथ ही साथ मैं क्षेत्र की बात करूँगा, सीमांत क्षेत्र से मैं आता हूँ। सेव में और गडरा में आजादी के 70-75 साल बाद एक एक कॉलेज दी गई, पर आप मानेंगे कि उस कॉलेज में स्टाफ के नाम पर सिर्फ एक आदमी को अपॉइंट कर रखा है। एक आदमी के भरोसे वो पूरी कॉलेजें चल रही है। पिछले 2-3 दिन पहले कई सारी अखबार में खबरें छपी, बड़ा दुख होता है। छात्र राजनीति के माध्यम से उन विश्वविद्यालयों से जो निकल के प्रदेश के सबसे बड़ी पंचायत तक पहुँचते हैं, उन्हीं के क्षेत्र की अगर ये स्थिति हो तो हम सभी के लिए, विशेषकर मेरे लिए ये पीड़ा की बात है। मैं निवेदन करना चाहूँगा कि ये जो खाली पद है कृपया करके इनको जल्दी भरा जाए। साथ ही साथ उस सीमांत में विज्ञान संकाय खोलने की ज्यादा जरूरत है। आप विज्ञान के संकाय खोलें। स्किल, स्किल के मामले में हमारे उस तरफ के युवाओं को आगे बढ़ाने की जरूरत है।
इस हेतु आप पॉलिटेक्निक कॉलेजेस, आईटीआई और ये तमाम जितने भी नए संस्थान हो सकते हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा उस क्षेत्र को दें, मेरा निवेदन रहेगा। साथ ही साथ खेलों के मामले में धीरे धीरे हम पिछड़ते जा रहे हैं। आप इंडोर स्टेडियम के लिए मैं डिमांड करूंगा, मैं निवेदन करूंगा माननीय मुख्यमंत्री जी से कि आप शिव में एक इंडोर स्टेडियम कॉलेज को दें, ई लाइब्रेरी दें। शिव जो है वो बाबा गरीबनाथ जी की धरती है। मेरा निवेदन रहेगा आपसे कि जो महाविद्यालय खुला है उसका नाम बाबा गरीबनाथ जी के नाम से हो। साथ ही साथ मैं निवेदन करना चाहूंगा, अभी वाइस चांसलर की बात चल रही थी, वाइस चांसलर एक एकेडमिक पोस्ट है, आप शिक्षाविदों को वहां भेजें, राजनीति करने वालों को कृपया ना भेजें। साथ ही साथ मेरा निवेदन रहेगा कि बीएड, बीएसटीसी और तमाम ये जो कॉलेजेस हैं इसके अंदर डोनेशन के नाम पे मोटा पैसा वसूला जा रहा है, कृपया करके आप इस पे भी एक बार नजर डालें। साथ ही साथ पेट्रोकेमिकल की जरूरत उस क्षेत्र को है, पेट्रोकेमिकल के लिए आप नए ब्रांचेज हमें उस क्षेत्र को दें। सेव के लिए मैं एनसीसी की डिमांड भी करूंगा। साथ ही साथ एग्रीकल्चर कॉलेज की और वेटनरी कॉलेजेस की जरूरत है, आप उस क्षेत्र को देखते हुए एग्रीकल्चर और वेटनरी कॉलेज की भी व्यवस्था कराएं। साथ ही साथ मेरा निवेदन रहेगा, मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा कि बालिका शिक्षा की हम हर समय बात करते हैं, बालिका शिक्षा को मुफ्त करने का मेरा सुझाव है आपको, आप एक ऐतिहासिक कदम बढ़ाएं ताकि हमारी बच्चियां पढ़ सके। जब कहा जाता है कि केजी से लेकर पीजी तक हम मुफ्त शिक्षा देंगे, पर एक जगह भी ये नहीं हो रहा। आप कृपया करके इस हेतु इस बारे में भी आप सोचें। साथ ही साथ आज का समय जो है वो एआई का, रोबोटिक्स का, डेटा एनालिटिक्स का है, पर आज भी हम उसी पुराने रीति रिवाज से चल रहे हैं। मेरा निवेदन कि आप इस बारे में सोचें। साथ ही साथ जो भी हमारे पुस्तकालय है, प्रयोगशालाएं हैं, आप उनकी तरफ उनको रिनोवेट कैसे कर सकते हैं, उनको आगे कैसे बढ़ा सकते हैं, नए संसाधन कैसे जुटा सकते हैं, इस हेतु भी आप आगे कदम बढ़ाएंगे, इस चीज का मुझे भरोसा है। आज के समय में समस्याएं ज्यादा है, आठ करोड़ की जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करने वाले ये तमाम लोग जो आज आपसे निवेदन कर रहे हैं, मैं आपको बताना चाहूंगा कि 2027-28 तक आने वाले पांच साल बाद तक हमारे पास 70 लाख बेरोजगारों की एक फौज तैयार हो जाएगी। उसके लिए हमें सोचना होगा, नए संसाधनों को तैयार करना होगा। सरकारी आंकड़े और फोर्ब्स की रिपोर्ट कह रही है कि अट्ठासी लाख आज के समय में बेरोजगार है।
श्री भेराराम
समस्याएं खूब है, पर मुझे पूरा भरोसा है कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी, उप मुख्यमंत्री जी पूरी मेहनत करके इस समस्याओं से लड़ने के लिए तैयार रहेंगे।
श्री भेराराम
मैं दो लाइनें कहना चाहूंगा, बस कर्म तुम्हारा कल होगा और कर्म में अगर सच्चाई है तो
विराजिए माननीय सदस्य विराजिए
माननीय सभापति महोदय,
कर्म कहाँ निष्फल होगा, हर एक संकट का हल होगा, वो आज नहीं तो कल होगा।
आज आपने मेरे को
बहुत बहुत धन्यवाद। छात्र संघ चुनाव जरूर कराया, बढ़ावन है आपने।
विराजिए।
मांग।